नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel online panchayat में। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप सभी को मेरा चैनल बहुत पसंद आ रहा है और आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर रहे हैं। उम्मीद है आप आगे भी इसी तरह मेरे चैनल को, मेरे वीडियोस को पसंद करते रहें और ज़्यादा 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 से ज़्यादा सब्सक्राइब करते रहें। आप सभी को पता ही है कि सब्सक्राइब करने के लिए इस तरह मेरी चैनल दिखती है। यहाँ सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करना है और ये आपको पूरी तरह से निःशुल्क रहेगा सब्सक्राइब पर क्लिक करना। और आपको पता है कि इससे ही आपको हर प्रत्येक नए वीडियो की, मैं जो भी नया वीडियो बनाता हूँ उसकी आपको जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों आज हम सीखते हैं सबसे ज़रूरी बातें कि हम बजट एलोकेशन कैसे करें, बजट एलोकेशन कैसे करें और ओपनिंग बैलेंस फीड कैसे किस प्रकार करें। तो दोस्तों हम सबसे पहले क्या करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब लॉगिन ई ग्राम स्वराज पोर्टल में लॉगिन पर क्लिक करेंगे और जैसा आप सभी को पता है हमारे पास तीन लॉगिन है, एडमिन लॉगिन, मेकर लॉगिन और चेकर लॉगिन। तो अब हम फिर से एडमिन लॉगिन से लॉगिन करेंगे। हम ई ग्राम स्वराज पे जैसे ही एडमिन लॉगिन से लॉगिन करेंगे हमारे पास यह स्क्रीन सामने आ जाएगी। अब इधर आपको पता ही है सारे ऑप्शन दिखते हैं। तो इन ऑप्शंस में से हमें second options resource envelopes, resource envelope पर क्लिक करना है। ठीक है, जैसे ही मैंने रिसोर्स एनवेलप पर क्लिक किया यहाँ लिखा आ गया बजट एलोकेशन, दिख रहा है आपको साफ साफ बजट एलोकेशन। अब हम इस पे क्लिक करते हैं बजट एलोकेशन पर। ये देखिए मैंने बजट एलोकेशन पर क्लिक किया। तो जैसे ही मैंने बजट एलोकेशन पर क्लिक किया तो आपको इस तरह से सामने स्क्रीन दिखने लगेगी। यहाँ साफ साफ दिख रहा है बजट एलोकेशन, ये बजट एलोकेशन, फिर इसमें स्क्रीन दिख रही है central schemes grants, state schemes grants और अदर। तो अब हम इसमें सभी स्कीम्स के लिए बजट एलोकेशन कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसे हमने पहले इस पे क्लिक किया सेंट्रल स्कीम ग्रांट्स, केंद्र सरकार की जो स्कीम्स हैं या ग्रांट्स हैं उस पे हमें कैसे बजट एलोकेशन करना है। तो देखिए आपको इस तरह से स्क्रीन दिखने लगेगी, सेंट्रल स्कीम्स, सारी सेंट्रल स्कीम्स दिखने लगेगी आपको। अच्छा दोस्तों यहाँ ये बात जरूर समझ लीजिए, आप सभी को पता ही है कि किसी भी कार्य पर हमें कुछ खर्च करना है किसी भी योजना से, तो हमें सबसे पहले उसका बजट बनाना पड़ता है। बजट के बाद ही हम किसी योजना पर खर्च कर सकते हैं। बजट बनाना पड़ता है और उसकी ओपनिंग बैलेंस एंट्री करनी पड़ती है, उसी के बाद हम उस योजना से खर्च कर सकते हैं। इसीलिए आज हम सीखने जा रहे हैं कि बजट एलोकेशन कैसे करें और OPENING BALANCE की एंट्री कैसे करें। अब दोस्तों आप यहाँ देख रहे होंगे, देखिए सेंट्रल स्कीम से जैसे ही क्लिक किया मैंने तो यहाँ दिख रहा है बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये देखिए स्कीम नेम दिख रहा है, serial number, scheme name, component name, scheme type, ठीक है, और बजटरी एलोकेशन इन रुपीस, और यहाँ दिख रहा है टोटल, फिर opening balance details in rupees और रिवर्टेड अमाउंट इन रुपीस। तो दोस्तों आप यहाँ देख रहे होंगे सेकंड नंबर पे जो है central finance commission grant, basic grant, या स्कीम टाइप पार्शियल। तो देखिए यहाँ आप क्लिक नहीं कर पाएँगे, यहाँ आप कुछ भी नहीं लिख सकते क्योंकि ये हमारा बैलेंस पहले से ही फीड है। ये जितने भी हमारा अमाउंट है, जितना भी रुपीज है, ये हमारा पहले से ही फीड है, इसलिए आप यहाँ चेंजेस अभी नहीं कर पाएँगे। ये टोटल भी आपको दिख रहा है। तो दोस्तों मैं इसका सबसे अच्छा बता देता हूँ कि आप सेंट्रल फाइनेंस कमीशन ग्रांट को ना तो अभी इसमें बजट एलोकेट कर सकते हैं और ना ही इसकी ओपनिंग बैलेंस की एंट्री कर सकते हैं, क्योंकि इसकी ओपनिंग बैलेंस की एंट्री हम पिछले कुछ सालों में ही कर चुके हैं। जब एक किसी योजना की ओपनिंग बैलेंस की एंट्री हो जाती है तो फिर हर साल उस योजना में केवल आगे उसमें रिसिप्ट वाउचर बना के ही हम हमें जो अमाउंट प्राप्त होता है, रिसिप्ट होता है, रिसीव होता है, उसकी एंट्री कर सकते हैं। तो केवल हर योजना के लिए एक बार बजट एलोकेट, मतलब बजट एलोकेट करेंगे हम, उसमें फिर ओपनिंग बैलेंस की एंट्री कर देंगे। उसके बाद हम जो जो रिसिप्ट वाउचर बनाएँगे उससे उसका बजट बढ़ते जाएगा। तो हमें बार बार उसके लिए मतलब बजट एलोकेशन या उसका ओपनिंग बैलेंस नहीं डालना पड़ेगा, उसका हमें उसके रिसिप्ट वाउचर डाल के उसके आगे का अमाउंट डालना पड़ेगा। तो देखिए आप यहाँ देख रहे होंगे सेंट्रल स्कीम जो कमीशन ग्रांट है, central scheme, central finance commission basic grant, उसमें यहाँ जो राशि है, जो अमाउंट है वो लिखा हुआ पहले से आ रहा है, क्योंकि हम इसका बजट एलोकेट भी पहले से कर चुके हैं और इसका रिसिप्ट वाउचर भी हम बना चुके हैं, तो ये वो अमाउंट हमको दिखेगा। तो इसके लिए हमको इसका बजट एलोकेट करने की जरूरत नहीं है और ना ही इसकी ओपनिंग बैलेंस एंट्री जरूरत है, क्योंकि ये पहले से यहाँ फीड है। इसी तरह आप और देखेंगे परफॉर्मेंस ग्रांट, अभी ये भी आप फीड नहीं कर पाएँगे। इसके बाद देखिए ये जो हमारा पिछले साल का जो शेष था वो यहाँ हमें साफ-साफ दिखेगा। जो भी हमारा बचा हुआ था fourteen finance commission basic grant में, वो यहाँ पहले से ही फीड रहेगा। ठीक है, ऐसे परफॉर्मेंस ग्रांट का कुछ नहीं था तो ये नहीं दिखेगा। अब देखिए आप जैसे ये दिख रहा है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस, यहाँ आप कुछ भी अमाउंट लिख सकते हैं। मान लीजिए इसमें आप इस योजना में आपका कुछ अमाउंट आया, मान लीजिए पचास हजार आया तो आप ये पचास हजार लिख देंगे, तो यहाँ कुल में भी आपको पचास हजार दिखने लगे। अच्छा, इसमें आप यहाँ ध्यान दीजिएगा बजटरी एलोकेशन इन रुपीज, यहाँ लिखा है एस सी, फिर एस टी, फिर जनरल। मतलब यदि आप कोई, कोई सा काम कर रहे हैं जो एससी बाहुल्य क्षेत्रों में किया जा रहा है, मतलब हरिजन मोहल्ले में ज्यादा किया जा रहा है, तो यहाँ उसमें जो पैसा आया है वो लिखेंगे। यदि एसटी मोहल्ले में किया जा रहा है, आदिवासी मोहल्ले में कोई सा काम किया जा रहा है, उसके संबंधित पैसा आया तो आप इस कॉलम में लिखेंगे। उसके बाद जनरल, यदि सामान्य वर्ग के मोहल्लों में आप का पैसा आया तो आप उसकी एंट्री यहाँ करेंगे। ठीक है तो इस तरह से आपको एस टी एस टी और एस सी एस टी और जनरल बाहुल्य मोहल्ले में एंट्री करना है। जैसे हमारा ये वाला एक हम इसका एंट्री कर रहे हैं तो जैसे यहाँ पचास हज़ार लिख दिया, ये एस सी के अंदर लिख दिया एस टी मान लीजिए बीस हज़ार आया है एस टी बाहुल्य क्षेत्र में बीस हज़ार लिख दिया, जनरल क्षेत्र के लिए यदि आया है साठ हज़ार तो हमने यहाँ साठ हज़ार लिख दिया। अब आप देखेंगे कि इन तीनों का योग, इन दोनों का सम, इन दोनों, इन तीनों का कुल, इन तीनों का सम, इन तीनों का योग यहाँ दिखेगा हमें टोटल में। तो ये टोटल में इन तीनों का योग हो जाएगा टोटल। ठीक है, ये समझ में आ रहा है? तो इस तरह हम यहाँ बजट एलोकेट कर सकते हैं। ये एक योजना है, ऐसी जितनी भी योजना है आप उनमें बजट एलोकेट कर सकते हैं। खेलो इंडिया योजना है है ना, पंचायती, पंचायत युवा केंद्र और खेल में अभियान के अंतर्गत कोई सी आ रही है, यदि इसके अंतर्गत पैसा मिला तो आप यहाँ एंटर कर सकते हैं। Member of parliament local area development scheme के अंतर्गत आया तो यहाँ कर सकते हैं। ऐसे ही मनरेगा में भी आप एंट्री नहीं कर सकते, क्योंकि मनरेगा का भी आपका पहले से ही जो फीड किया हुआ है वही अमाउंट यहाँ दिखेगा। ठीक है, इसके पश्चात हम क्या करेंगे, जैसे national food security mission NFSM में यदि कोई पैसा आया तो वो आप एंटर कर सकते हैं बिल्कुल। जैसे यहाँ दस हजार किया, किसी में नहीं आया तो आप छोड़ भी सकते हैं। जैसे मान लीजिए एसटी के लिए नहीं आया तो हम यहाँ लिख सकते हैं, जैसे जनरल में आया है चालीस हजार तो हम चालीस हजार लिख सकते हैं। देखिए ठीक है, यदि किसी एक में भी आया तो आप एक लिख सकते हैं, यहाँ कुल दिखेगा, जैसे इन दोनों का कुल यहाँ दिख रहा है। ठीक है, ऐसे ही नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन में यदि आया है तो वो आप यहाँ एंट्री कर सकते हैं। जिस भी योजना में जितना भी आया आप यहाँ एंट्री कर सकते हैं। Drink national rural drinking water programme में आया तो आप उसकी एंट्री यहाँ कर दीजिएगा, जितने भी आप करना चाहें। मान लीजिए एक में ही आपको करना है तो आप यहाँ एक में करेंगे तो यहाँ दिखने लगेगा, दो में करना दो में, तीन में करना तीन में कर, तीनों में एंट्री कर सकते हैं। ठीक है, ऐसा ही नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन में आया तो वो कर सकते हैं। ऐसा आप जितनी भी स्कीम्स हैं आप बिल्कुल एक वन बाई वन देखिए और उसमें क्लिक कर दीजिए। मान लीजिए प्रधानमंत्री आवास योजना में कोई ऐसा आया तो आप यहाँ बजट एलोकेट कर सकते हैं। ठीक है, ऐसी सारी योजनाएं आप पूरी योजना एक एक बार देख लीजिए। जिस योजना में आपके पंचायत में पैसा आया आप उसको यहाँ इंसर्ट कर सकते हैं, उसको यहाँ फीड कर सकते हैं। ठीक है, ये राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के अंतर्गत कुछ पैसा आया तो आप उसको यहाँ लिख दीजिए। ठीक है, तो इस तरह से आपका पूरी एंट्री होती जाएगी और जो भी एंट्री करेंगे यहाँ आपको कुल दिखने लगेगा, है ना। ये हमारा हो गया सेंट्रल स्कीम। सेंट्रल स्कीम्स के अंतर्गत जितना ही पैसा आया उसका बजट एलोकेशन कैसे करना है वह। ठीक है, इसके बाद आप सीधे सेव पर क्लिक कर सकते हैं तो वो बजट एलोकेट हो जाएगा स्कीम्स को। जो भी आपने स्कीम में बजट पेश किया है, डाला है, वो यहाँ सेव हो जाएगा। और इसके बाद मैं दिखा देता हूँ स्टेट स्कीम्स ग्रांट्स में कैसे पैसे आपको एंटर करना है। जैसे स्टेट स्कीम्स में अभी केवल एक ही दिख रहा है, विधायक निधि, है ना, स्कीम नेम दिख रहा है विधायक निधि, component name grant in aid, ये अनटाइल। तो बजटरी एलोकेशन यदि मान लीजिए विधायक निधि में आपके पास आया है एससी बाहुल क्षेत्रों के लिए चालीस हजार, एसटी के लिए यदि पचास हजार और यहाँ आया बीस हजार सामान्य बाहुल क्षेत्रों के लिए, तो ये आप ऐसे एंटर करके ये टोटल है और यहाँ आप फिर सेव पर क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, ऐसा ही अच्छा यहाँ जो दिखा रहा है ना opening balance detail in rupees तो ये पिछला दिखा रहा है कि यहाँ अभी ज़ीरो है। रिवर्टेड वहाँ ये सब ज़ीरो है यहाँ तो आप जो एंटर करेंगे अब, ये सेव हो जाएगा यहाँ। ठीक है? ये बिल्कुल ध्यान से देखिएगा आप। अब इसके बाद मैं दिखाता हूँ, हमने सीखा अभी सेंट्रल स्कीम्स स्टेट स्कीम्स इनमें कैसे हम बजट एलोकेट करें, अब हम अदर्स पे क्लिक करते हैं। देखिए अदर्स पे जैसे ही क्लिक किया, यहाँ आ रहा है स्कीम नेम में कारपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यदि इसके अंतर्गत आया तो आप इसके अंतर्गत एंटर कर सकते हैं। जितना भी पैसा आया है, वो आप एंटर कर सकते हैं इसमें। और यहाँ आपका टोटल दिख जाएगा। इसी तरह ओन फंड्स यदि आपकी कोई कर से आय हो रही है आपकी पंचायत में तो या किसी भी तरह से आपकी पंचायत में आप मतलब आय कर रहे हैं कुछ टैक्स लगा के, कुछ कर से, कुछ नल जल योजना के तहत बिल भरवा के, कुछ भी आप यदि आय आपकी पंचायत की हो रही है तो आप यहाँ वो एंटर कर सकते हैं, जितनी भी आपकी आय हो रही है उतनी, ठीक है? और ये आपको हर जगह अलग करना है एससी बाहुल क्षेत्रों में यहाँ एसटी में यहाँ और जनरल में यहाँ। इस तरह से आपको एलोकेट करना और आप फिर सेव पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करेंगे तो आपका पूरी योजना में बजट एलोकेशन हो जाएगा। तो दोस्तों, हमने आज यहाँ बहुत अच्छे से सीख लिया कि सेंट्रल स्कीम में कैसे बजट एलोकेट करना है, फिर स्टेट स्कीम्स में कैसे बजट एलोकेट करना है और अदर्स स्कीम में कैसे बजट एलोकेट करना है। और दोस्तों, ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि किसी भी काम में हम खर्च तभी कर पाएँगे जबकि हम उसका बजट एलोकेट कर पाएँगे। आप अभी तक फोर्टीन फाइनेंस कमीशन का पेमेंट वाउचर इसलिए बना पा रहे थे क्योंकि वहाँ बजट एलोकेट पहले से है। ये देखिए, हमने देखा था बजट एलोकेट यहाँ पहले से है फोर्टीन फाइनेंस का। ये देखिए, ये पहले से बजट एलोकेट है, इसलिए हम इस पे खर्च कर पा रहे हैं। बाकी योजना से आपको खर्च करना, चूँकि हमने प्रीवियस पुराने मेरे वीडियोस में आपने देखा ही होगा कि हमने सारी स्कीम्स को कैसे मैप करना था, कैसे इंसर्ट करना था इस सॉफ्टवेयर में, तो हमने वो देख चुके हैं। तो हमने स्कीम तो मैप कर ली थी, अब स्कीम में बजट एलोकेट भी करना पड़ेगा, ठीक है। हमने सेंट्रल फाइनेंस कमीशन तो क्या स्कीम पहले से ही मैप भी थी और उसमें पैसा भी पहले से बजट एलोकेट था, इसलिए हमें हमारा पेमेंट वाउचर आसानी से बन पा रहा था। अब हमें बाकी स्कीम्स में पहले बजट एलोकेट करना पड़ेगा, उसके बाद हम ओपनिंग बैलेंस एंट्री करेंगे और फिर पेमेंट वाउचर बना पाएँगे, ठीक है। ये हमने स्कीम सीखी। अब हम सीखते हैं ओपनिंग बैलेंस की एंट्री। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा कि यहाँ आपको होम दिख रहा है, सबसे पहले मैं ये इस होम बटन पर क्लिक करता हूँ। ये मैंने होम ऑप्शन पर क्लिक किया तो मेरा पहला पेज होम पेज फिर से आ चुका है। अब दोस्तों हम सीखेंगे कि किसी भी स्कीम में ओपनिंग बैलेंस की एंट्री किस तरह करें। दोस्तों ये याद रखिएगा कि आप मेरी online panchayat जो मेरा यूट्यूब चैनल बना हुआ है इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इस तरह से बटन दिखेगी और आप जानते हैं कि ये पूर्णतः निःशुल्क है, इससे आपको प्रत्येक मेरे नई वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी। चलो दोस्तों आज हम अब सीखते हैं ओपनिंग बैलेंस की एंट्री किस प्रकार करना है। तो आप क्या करेंगे, ये आपका होम पेज दिख रहा है, एडमिन लॉगिन पे है, ये बिल्कुल आप ध्यान रखिएगा। अब हम जाते हैं इसमें ये सारे ऑप्शंस में, अब हम जाएंगे मास्टर एंट्री पे, ठीक है। अब हम क्लिक करते हैं मास्टर एंट्री पर। ये मैंने क्लिक किया, देख लीजिए आपको कई सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं।
अब हम इसमें हमने स्कीम ऑप्शन पे क्लिक करके मैप का ऑप्शन हम समझ ही चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें जाएँगे नीचे वाले ऑप्शन पर, नीचे से दूसरा जो ऑप्शन है opening balance entry, opening balance entry, ठीक है। अब हम इस पर क्लिक करने वाले हैं। ये देखिए मैंने अब ओपनिंग बैलेंस एंट्री पर क्लिक किया तो इसमें दो ऑप्शन आ गए, एड और मैनेज, ठीक है। तो हम अभी इसके पहले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, एड ऑप्शन पर। ये मैंने एड ऑप्शन पर क्लिक किया। जैसे मैंने एड ऑप्शन पर क्लिक किया, यहाँ ये स्क्रीन सामने आ गई है, ओपनिंग बैलेंस एंट्री, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर 2020 और 2021। अब दोस्तों यहाँ लिखा आ रहा है स्कीम नेम, ठीक है, आप बिल्कुल साफ साफ देख पा रहे हैं स्कीम नेम। तो अब हम इसमें क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ सारी स्कीम्स के नेम आने लगे हैं। अब दोस्तों इसमें फोर्टीन फाइनेंस कमीशन का नेम नहीं आएगा, क्योंकि हमने फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की जो है वो ओपनिंग बैलेंस एंट्री भी कर चुके हैं। जो पिछले कुछ सालों जब से हमारा सॉफ्टवेयर चालू हुआ है, हमने तभी से फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की ओपनिंग बैलेंस एंट्री कर दी थी, इसलिए यहाँ फोर्टीन फाइनेंस कमीशन नहीं दिखेगा। और आप सबको पता ही है कि एक बार यदि हमने किसी स्कीम की ओपनिंग बैलेंस एंट्री कर दी तो फिर आगे हमें केवल रिसिप्ट वाउचर बना के ही उसमें अमाउंट जोड़ना है, बार बार हमें ओपनिंग बैलेंस एंट्री नहीं करना है। अब चूंकि ये हमने जो अभी अदर स्कीम्स मैप करी है उसकी हमने ओपनिंग बैलेंस एंट्री नहीं करी है, इसलिए यहाँ अदर स्कीम सभी आपको दिख रही हैं, ठीक है। Own resources, border area development programme, BPL census, जितनी भी है आपको सभी चीजें यहाँ दिख रही है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ये सभी चीजों की दिख रही है। नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, सभी योजनाओं की जानकारी यहाँ दिख रही है। तो अब हम समझते हैं कि इन सभी योजनाओं में हम किस प्रकार से ओपनिंग बैलेंस की एंट्री कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम सीखते हैं ओपनिंग बैलेंस की एंट्री किस प्रकार की जाए। तो यहाँ हम स्कीम नेम पे स्कीम सेलेक्ट करते हैं, फाइनेंशियल ईयर दिख ही रहा है, इसका स्कीम नेम दिख रहा है, तो हम यहाँ क्लिक करेंगे और जिस भी स्कीम में, जिस भी स्कीम में हमारे पास पैसा आया हुआ हमारी पंचायत के खाते में, हम उस स्कीम में यहाँ एंट्री करेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमारे पास किसी भी चीज़ों में पैसा आए, जितनी भी स्कीम्स हैं आप किसी भी स्कीम्स पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ बहुत सारी स्कीम दिख रही है, मैं किसी एक स्कीम पे समझा देता हूँ, आप फिर हर स्कीम में एंट्री कर सकेंगे। जैसे मान लीजिए मिड डे मील स्कीम में एम डी एम एस में पैसा आया आपकी पंचायत खाते में, तो आप इस पर क्लिक करके हम समझ सकते हैं। ये देखिए हम मैं क्लिक करने जा रहा हूँ। ये देखिए जैसे ही मैंने क्लिक करा mid day meal scheme M D M S, यहाँ लिखा गया कंपोनेंट नेम। अब हमें इस पर सेलेक्ट करना पड़ेगा। ये यहाँ आ गया मिड डे मील स्कीम। अब ये मैंने सेलेक्ट किया। देखिए जैसे ही सेलेक्ट किया तो यहाँ लिखा आने लगा, जैसे हम कैशबुक में एंट्री करते हैं कैश इन हैंड, ये हम ओपनिंग बैलेंस की एंट्री कर रहे हैं तो यहाँ अमाउंट आ जाएगा। मान लीजिए इसमें कुछ अमाउंट होगा हमारे पास कैश इन हैंड, तो हम यहाँ लिख सकते हैं। मान लीजिए four thousand cash in hand है तो यहाँ लिख दीजिएंगे, लिख देंगे। बैंक में है, क्योंकि नॉर्मली आप हमारे बैंकों खाते में ही रहता है, हमारे पंचायत के एकल बैंक खाते में ही, तो बैंक में जैसे हमारा बैंक खाता दिखेगा, हम इसमें जो भी एंट्री करना चाहते हैं, मान लीजिए चालीस हज़ार है इसमें आया है, तो हम यहाँ ओपनिंग बैलेंस एंट्री करेंगे। ठीक है, किसी भी चीज़ का रिसिप्ट वाउचर भी तभी बनेगा जबकि उसका बजट एलोकेट हो चुका हो और ओपनिंग बैलेंस एंट्री हो चुकी हो, उसके बाद ही उसमें रिसिप्ट वाउचर बनते हैं, जैसे कि हम फोर्टीन फाइनेंस कमीशन में देख चुके हैं। तो ये मैंने एंट्री करी, इसका लिखा आ रहा है यहाँ एडवांसेस, एडवांसेस के आगे आप क्लिक करेंगे, ये देखिए मैंने क्लिक किया तो यहाँ क्या होगा, जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ भी जीरो दिख रहा है एडवांसेस के आगे, आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ठीक है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे, ये ये मैंने एडवांसेस पे यहाँ क्लिक किया तो देखिए ये आपके पास सामने स्क्रीन आ जाएगी। फाइनेंशियल ईयर लिखा है दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस, एडवांसेस गिवन टू, हम किसको एडवांस गिवन टू कर रहे हैं, मान लीजिए एजेंसी कर रहे हैं, तो यहाँ हम क्लिक करेंगे। ठीक है, एडवांसेस गिवन टू, जैसे P R I others line department किसको कर रहे हैं, मान लीजिए लाइन डिपार्टमेंट कर रहे हैं तो यहाँ क्लिक करा। एजेंसी, तो एजेंसी कौन कौन सी, डिस्ट्रिक्ट वाली है, ब्लॉक वाली है या विलेज वाली, मान लीजिए विलेज वाली है तो विलेज पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, अब amount in rupees, amount in rupees आप जितना भी एडवांसेस देना चाह, यहाँ इंसर्ट करना चाहते हैं, जो भी आपकी पंचायत में आया वो आप यहाँ लिख सकते हैं। जैसे फाइव थाउजेंड मैंने लिखा, पर्टिकुलर की जगह आप लिख सकते हैं जो भी आपका आया, जैसे मान लीजिए फॉर लाइन डिपार्टमेंट। ठीक है, पर्टिकुलर सही लिखने में हमें ये फ़ायदा है कि हमें आगे भी जब भी हम देखेंगे तो हमें याद रहेगा कि हमने इस चीज़ के लिए इतना एडवांसेस इसमें ओपनिंग बैलेंस में फीड किया था। ठीक है, इसके बाद हम सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। ये मैंने क्लिक किया, ये देखिए जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ अपने आप एंटर होके आ गया है। ठीक है, अब आप वापस इसी पे क्लिक करेंगे, यदि गलत एंट्री हो गई तो आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। ये देखिए हमने जो एडवांस एंटर किया था ये इतना आ रहा है, इसको हम डिलीट भी कर सकते हैं। आप ये नहीं कि एक बार इंटर कर दिया तो आप डिलीट नहीं कर सकते, यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं और फिर से आप जो भी आपको एंटर करना है वो यहाँ एंटर कर सकते हैं। अभी मैं यहाँ क्लोज कर देता हूँ। इसके बाद क्या है, रिसीवेबल्स, रिसीव आपने कितना किया है आपके ओपन बैलेंस में, तो आप यहाँ क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ ये आपके सामने बॉक्स ओपन हो जाएगा रिसीवेबल्स का, रिसीवेबल्स का। तो स्कीम नेम यहाँ आ रही है, स्कीम नेम्स में आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। स्कीम नेम देखिए वही सब स्कीम जो हमने अभी लिखी थी वो आ रही है। मान लीजिए हमने ओन रिसोर्सेज पे क्लिक किया, ये देखिए तो यहाँ कंपोनेंट नेम आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ देखिए ओन रिसोर्सेज ही आ रहा है। इसका अमाउंट इन रुपीज़ कितना अमाउंट है, मान लीजिए मैंने बीस हज़ार लिखा, ये लिख दिया। ऐसे आप रिसीवेबल्स कई सारे बना सकते हैं, जैसे रिसीवेबल्स ये हो गया, भी सारी इसका एट नेक्स्ट एंट्री करना तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। ये तो एक एंट्री हो गई है। अब स्कीम में आप और दूसरी के अंतर्गत भी आया तो आप वो भी यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कोई सा भी आपने सेलेक्ट किया, मान लीजिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, तो वो भी आप ऐसा कंपोनेंट का सेलेक्ट करके आप ऐसी कई सारी एंट्री कर सकते हैं एक साथ, ठीक है। रिसीवेबल्स में जो आपकी रिसीव हुई है आपकी ओपनिंग बैलेंस एंट्री में, वो आप यहाँ एंट्री कर सकते हो। फिर आप क्या करेंगे, सबमिट पर क्लिक कर देंगे, है ना। ये आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। आप देखिए अपनी एक योजना में ये आपका बीस हज़ार इसमें हमने एंटर कर दिया, इसमें भी हम एंटर कर सकते हैं कुछ भी। इस मान लीजिए एक हज़ार ही करा और यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो इक्कीस हज़ार टोटल आ जाएगा। वहाँ आपने सबकी एक के बाद एक एक एंट्री करी थी, अब हम यहाँ क्या हो जाएगा, टोटल हो जाएगा। और इसी को यदि डिलीट भी करना है, गलत एंट्री हो गई तो यहाँ क्लिक करके आप ये डिलीट ऑप्शन से डिलीट भी कर सकते हो, नई स्कीम में फिर एंटर कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं क्लोज पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ लिखा है stock opening balance. Stock opening balance हमारे पास कितना है, किसी भी पर्टिकुलर योजना के लिए स्टॉक ओपनिंग बैलेंस हमारे पास कितना है, तो हम यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ अभी जीरो आया क्योंकि अभी कोई एंट्री हमने नहीं करी है, इसलिए इसको अभी जीरो ही रहने दीजिए। हमने एडवांसेस भर दिया, रिसीवेबल्स भर दिया, ठीक है, कैश इन हैंड बैंक में भर दिया। अब इसके बाद हम लिएबिलिटी पे जाते हैं, ठीक है। तो लिएबिलिटी के अंतर्गत हम यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक किया तो देखिए आपके पास आ रहा है लिएबिलिटी फाइनेंशियल ईयर 2020-21 एडवांसेस गिवन टू। जैसे मान लीजिए एजेंसी है तो हम एजेंसी पर क्लिक करते हैं। इसके बाद वही जैसे हम मान लीजिए अदर पे क्लिक करते हैं, एडवांसेस गिवन टू, ये आ गया एजेंसी। इसमें हम हमारे पास जो एजेंसी सेव है उनका नाम आएंगे यहाँ, है ना। जैसे मैंने मान लीजिए गोयल ग्राफिक सरदा पे क्लिक करा, ये एजेंसी वही नाम आएंगे जो कि हमने हमारे पास अभी एजेंसी सेव है उन पे उनके नाम आएंगे यहाँ, ठीक है। अब इसमें से देखिए बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं आपके लिए, जो सही ऑप्शन हो आप उसमें ये स्कीम वही रहेगी क्योंकि हम मिड डे मील स्कीम में अभी ओपनिंग बैलेंस फीड कर रहे हैं, ये पूरी स्कीम रहेगी। अब आप देखिए यहाँ कई सारे आ रहे हैं, इनकम टैक्स, सेल टैक्स, जो भी आपको यहाँ एंटर करना है, ठीक है। तो मान लीजिए वेट एंटर करना है, मैंने वेट पे क्लिक किया, ठीक है। जो भी ऑब्जेक्ट हेड के अंतर्गत income tax, audit fee, audit fee, income tax, ये सब चीज़ें लिखी हैं इधर पूरा आप देख सकते हैं। इनके अकाउंट हेड भी दिख रहे हैं, सभी major head, minor head, object head सब दिख रहे हैं। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे, अमाउंट इन रुपीज़ जितना भी है, मान लीजिए छः हज़ार है, छः हज़ार लिखा, पर्टिकुलर्स लिख देंगे यहाँ, जो भी आपका है वो लिख देंगे आप, ठीक है। और जैसे मैं अभी केवल ओके डाल देता हूँ, बाकी आप जो भी आपके पर्टिकुलर्स हैं जिस चीज़ के लिए वो आप यहाँ लिख सकते हैं। ऐसे ही इसमें कई एंट्री कर सकते हैं, एड नेक्स्ट एंट्री भी कर सकते हैं, तो इसमें भी आप क्लिक कर सकते हैं। ऐसे एक ही एंट्री हो चुकी है, ऐसे ही नई एंट्री भी आप कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए मैंने एक एंट्री और करी तो यहाँ ऐसा सेलेक्ट किया, और जो भी अमाउंट है वो लिख दिया। ठीक है, अब इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है। ये देखिए मैंने सबमिट पर क्लिक करा, ये कुल होके आ गया। यदि हमें इसे डिलीट करना है तो यहाँ हम फिर से क्लिक करेंगे और ये डिलीट ऑप्शन से डिलीट भी कर सकते हैं। ठीक है, अभी मैं क्लोज कर देता हूँ। अब इसके बाद हम जाते हैं पेएबल्स पर। पेएबल्स पे हमें कैसे एंट्री करना है, तो यहाँ पे जीरो दिख रहा है, हम इस पर क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही क्लिक करा पेएबल्स लिखा हुआ आया, इसमें आया स्कीम नेम। हम अब स्कीम सेलेक्ट करेंगे। देखिए सारी स्कीम्स दिख रही हैं। मान लीजिए मिड डे मील स्कीम ही हमने सेलेक्ट करी तो यहाँ क्लिक किया, कंपोनेंट नेम आया, इसमें सेलेक्ट किया। मान लीजिए ओन रिसोर्सेज सेलेक्ट किया, इसमें कंपोनेंट ओन रिसोर्सेज आया। ठीक है, अमाउंट इन रुपीस हम डाल सकते हैं जितना भी हमारे पास है। मान लीजिए सेवन थाउजेंड है तो हमने सेवन थाउजेंड पेबल्स में करा। ऐसे हम नेक्स्ट एंट्री भी कर सकते हैं किसी भी योजना में, हमें यदि प्रांतीय ग्राम सड़क योजना तो उसमें कर सकते हैं। कोई सी भी योजना में हम यहाँ ऐसी नेक्स्ट एंट्री भी कर सकते हो। फिर हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए सबमिट पर क्लिक किया तो यहाँ टोटल यहाँ आ गया। अब हम फिर से क्लिक करेंगे तो हम यदि गलत एंट्री हो गई तो हम यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। अभी मैं क्लोज कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों है यहाँ कैपिटल फंड। कैपिटल फंड पे यदि हम क्लिक करेंगे यहाँ से तो देखिए जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो अभी यहाँ जीरो आ रहा है। तो अभी इसको आप रहने दीजिए कैपिटल फंड को। तो आपने इतनी सारी आपने सभी चीज़ सीख ली, ओपनिंग बैलेंस एंट्री अभी हमने एक स्कीम में सीखी, मिड डे मील स्कीम में। ठीक है, अभी इसका सीखा आप जितनी भी सारी योजना है, आप जिस योजना में आपके पास पैसा आया आपकी ग्राम पंचायत के एकल खाते में, आप उसकी यहाँ एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद आपको करना, आपने पूरी प्रोसेस समझी। इसके बाद आपको या, या तो आप सेव पर क्लिक कर सकते हैं या फ्रीज पर। तो मेरा जहाँ तक मानना है कि सबसे ज़्यादा मेरा यही सुझाव रहेगा कि आप किसी भी योजना में जब ओपनिंग बैलेंस एंट्री भी करें तो फ्रीज ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे एक बार में ही आपका डाटा पूरी तरह से फ्रीज हो जाए और वो शो होने लगे। तो दोस्तों जब आपको तो आपने इतनी सारी फीडिंग कर ली, इसके बाद आपको फ्रीज पर क्लिक करना है। इसी तरह आप यहाँ से सारी योजना सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, ओपनिंग बैलेंस में जो भी आपके पास है, मान लीजिए बीपीएल सेंसस के लिए आया तो आप वो स्कीम सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी स्कीम आपके पंचायत में आपकी स्कीम में पैसा आया है, आप इसमें से वो सेलेक्ट करके उसकी ओपनिंग बैलेंस की एंट्री कर सकते हैं। पूरी प्रोसेस यही की यही रहेगी। तो आप यहाँ से अपनी जो स्कीम सेलेक्ट करें और उसके आगे पूरी एंट्री करते रहें और उस आखिरी में फ्रीज कर दें। तो दोस्तों ये बिल्कुल समझ लीजिए कि किसी भी योजना पे आप पेमेंट वाउचर तभी बना पाएंगे जबकि उसकी, उसका बजट एलोकेशन हो चुका हो और ओपनिंग बैलेंस एंट्री हो चुकी हो। तो आप ये इस तरह से पूरा आ, किसी भी योजना में opening balance balance opening balance entry कर सकते हैं और बजट एलोकेट कर सकते हैं। अभी तक आप देख रहे थे कि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन में आप पेमेंट वाउचर बना पा रहे हैं क्योंकि उसका ओपनिंग बैलेंस एंट्री हमारे पिछले कुछ सालों में हो चुकी है और हम उसको बजट एलोकेट कर चुके हैं और उसकी ओपनिंग बैलेंस एंट्री भी हो चुकी है और बजट एलोकेट भी हो चुका है, इसलिए हम उसका पेमेंट वाउचर बना पा रहे हैं। अन्य स्कीम किसी से भी करना तो अभी हमने मेरे पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि हमने अन्य स्कीम मैप करी। सबसे पहले तो मैप करना पड़ता है अन्य स्कीम्स को, फिर बजट एलोकेट करना पड़ता है, फिर ओपनिंग बैलेंस एंट्री यहाँ फीड करनी होती है। उसके बाद हम किसी भी अन्य योजना का भी पेमेंट वाउचर बना के पेमेंट कर सकते हैं। यदि हम ओपनिंग बैलेंस एंट्री और बजट एलोकेट नहीं करेंगे तो हम उससे, उस स्कीम से पेमेंट वाउचर भी नहीं बना पाएंगे। तो दोस्तों, आप ये बिल्कुल ध्यान रखिए कि मेरी आ, मेरा यूट्यूब चैनल है online panchayat, इसमें सब्सक्राइब की बटन दिखती है रेड बैकग्राउंड से, तो आपको इस पर क्लिक करना है और आपको पता ही है कि ये पूर्णतः निःशुल्क है और इससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी। तो आप सभी बताइएगा कि मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो आप लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको हर नए वीडियो की जानकारी इसी प्रकार मिलती रहेगी। धन्यवाद दोस्तों।